इस बार के रेल बजट से भागलपुर का होगा कायाकल्प और इस वीडियो अपडेट में हम बात करेंगे पैसेंजरों के लिए रेलवे स्टेशन पर क्या सुविधाएं मिलेगी और इस बार के रेल बजट में कितना कुछ रेलवे की तरफ से यात्रियों को मिला है। इस वीडियो को शुरू करते हैं, उससे पहले हमारे चैनल को नहीं किए सब्सक्राइब तो कर लें सब्सक्राइब। पुनर्विकास को लेकर के भागलपुर की मुख्य परियोजनाओं को पंख देने के लिए रेलवे की ओर से कुछ राशि आवंटित की गई है। हालांकि पुनर्विकास को ले भागलपुर को अन्य की अपेक्षा में कम रुपए मिले हैं। अगर हम बात करें मुजफ्फरपुर या फिर आसनसोल के तुलना में, मुजफ्फरपुर को 442 करोड़, इसके अलावा आसनसोल को 300 करोड़ राशि आवंटित की गई है। वहीं भागलपुर को मात्र 200 करोड़ मिले हैं। bhagalpur railway station को पुनर्विकास योजना के तहत मिलने वाली राशि आसपास के चुनिंदा रेलवे स्टेशन में सबसे कम मिला है। पुनर्विकास योजना के तहत बिहार के छियासी रेलवे स्टेशन का चयन किया गया है और ये वह स्टेशन है जहां से साल में 50 लाख से ज़्यादा पैसेंजर सफ़र करते हैं। स्टेशन डेवलपमेंट के कार्य को लेकर डीपीआर तैयार की जा रही है, जिसे 15 फरवरी तक डिवीजन को सौंपना है। यह DPR rail land development authority द्वारा तय की गई है और नई दिल्ली की एजेंसी इस पर काम करेगी। स्टेशन डेवलपमेंट के तहत आठ सौ बेरासी वर्ग मीटर एरिया प्रस्तावित किया गया है और उत्तर में फ्लाईओवर, पूरब में लोहिया पुल, पश्चिम में सिल्क वेंडर शेड एवं दक्षिण में मजार तक विकास किया जाना है। इसके अलावा bhagalpur railway station पर food court, world class waiting lounge, बच्चों के खेलने की जगह और मनोरंजन एवं शॉपिंग के लिए अलग-अलग सुविधाएं रहेंगी। कई एस्केलेटर लगाए जाएंगे और दिव्यांगजनों के लिए विशेष सुविधाएं होंगी। इसके अलावा एक प्लेटफॉर्म से दूसरे प्लेटफॉर्म पर जाने के लिए भी अंडरपास बनाया जाएगा। प्लेटफॉर्म पर गाड़ी ले जाने की भी सुविधा मिलने की आने वाले समय में और अभी फिलहाल प्रोजेक्ट के एस्टीमेट के हिसाब से राशि दी गई है और अगर एस्टीमेट में बढ़ोतरी होती है तो राशि भी बढ़ेगी। उम्मीद करते हैं कि इन सभी सुविधाओं का काम जल्द चालू हो। फिलहाल डीपीआर तैयार किया जा रहा है, जिसका रिपोर्ट जल्द तैयार होगा, उसके बाद काम शुरू होगा। आने वाले नेक्स्ट वीडियो अपडेट में कई और जानकारी लाने वाले हैं। यह वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में बताएं और इस वीडियो को शेयर करें।